Hello everyone, good morning all of you. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और आपका Ankushacademy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आज बात करेंगे कि jharkhand CGL का जो एग्जाम 2016 में हुआ था तो उसमें झारखंड के पोर्शन से जो 40 क्वेश्चन आता है झारखंड से, वो सारा क्वेश्चन हम बताएंगे कि कौन-कौन सा क्वेश्चन आया था। क्योंकि कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले सिलेबस और previous year question देखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि previous year question के अनुसार ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि किस पोर्शन से कितना क्वेश्चन आया है। तो चलिए आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो झारखंड का में झारखंड के पोर्शन से 40 क्वेश्चन आता है, तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि 40 क्वेश्चन कौन-कौन सा था और किस पोर्शन से आया है, ताकि आप लोग जितने भी स्टूडेंट्स jharkhand CGL की तैयारी कर रहे हैं वो लोग एनालिसिस कर सकते हैं कि किस किस पोर्शन से कितना क्वेश्चन आया है और किस अनुसार अपना हम तैयारी करेंगे। तो सबसे पहले मयूराक्षी नदी का उद्भव स्थल, ये जो मयूराक्षी नदी है उसका उद्भव स्थल कहाँ पे है, तो उसमें चार ऑप्शन दिया रहता है। तो उसका एक त्रिकुटी त्रिकुट पहाड़ी कहाँ पे, उसका जो उद्भव स्थल है कहाँ है, त्रिकुट पहाड़ी। और ये त्रिकुट पहाड़ी कहाँ पे है, तो देवघर जिला में। कहाँ पे है, देवघर जिला। और यहीं से मयूराक्षी नदी का उद्भव हुआ है, मतलब न-, मयूराक्षी नदी यहीं से निकला है। अब आता है कि सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है कि बिरसा मुंडा को और किस नाम से जाना जाता है। तो बिरसा मुंडा आंदोलन जब हुआ था, मुंडा विद्रोह, तो उ-, उसका नेतृत्व करता थे बिरसा मुंडा। और बिरसा मुंडा को, अ, और नाम से जाने जाते थे धरती आबा या फिर भूपिता। इनको जो और दूसरे नाम से जाना जाता था वो था धरती आबा या फिर भूपिता से। अब फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में किस जिले में तंबा अयस्क का समृद्ध भंडार है? झारखंड के किस जिले में तंबा अयस्क का समृद्ध भंडार है, तो वो कहाँ पे है, पूर्वी सिंहभूम में। कहाँ है, पूर्वी सिंहभूम में। और फुलडुंगरी किस शहर के निकट है? ये जो फुलडुंगरी क्षेत्र है वो किस शहर के निकट है, तो घाटशिला। कहाँ पे, घाटशिला के निकट है। अब है बिरसा के नेतृत्व में शुरू उलगुलन, उलगुलन का क्या मतलब था? जिस टाइम बिरसा मुंडा विद्रोह, अ, का नेतृत्व कर रहे थे बिरसा मुंडा, उस टाइम उलगुलन का क्या मतलब था? इसका मतलब विद्रोह। क्या था? विद्रोह। और बिरसा अब आता है क्वेश्चन कि झारखंड में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस, ये जो झारखंड में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस वो कहाँ पे है, तो वो धनबाद में है। और इसकी जो, इसकी कब स्थापना की गई, तो 1921 में की गई। झारखंड में इंडियन स्कूल ऑफ माइंस कहाँ पे है, धनबाद में। कहाँ पे, धनबाद में। और इसकी स्थापना कब की गई थी, उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्कीस में। कब की गई थी? 1921 में। अब आता है कि कौन सा शहर भारत के माइके राजधानी के रूप में जाना जाता? माइका मतलब यहाँ पे कि भारत का कौन सा राज्य है जो माइका राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो ये माइका अबरक अबरक को कहा जाता है। तो कौन सा शहर, झारखंड का कौन सा शहर में अबरक का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है? तो वो कोडरमा में होता है। और ये जो अबरक है उसमें भी बहुत प्रकार के, बहुत प्रकार किस्म के होते हैं और सबसे अच्छा किस्म का अबरक कौन माना जाता है? तो रूबी अबरक। सबसे उच्च किस्म का अबरक किसे माना जाता है? रूबी अबरक। अब है टाटा आयरन एंड स्टील कंपनी के संस्थापक कौन थे? ये जो टाटा कंपनी है उसका संस्थापक, टाटा स्टील कंपनी के संस्थापक कौन थे? तो जमशेद जी टाटा थे। कौन थे? जमशेद जी टाटा। और ये टाटा टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी का ये जो कब स्थापना हुआ था? तो 1907 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस सौ सात ईस्वी में। और इसमें ये टाटा कंपनी में 1907 में इसका स्थापना हुआ और उत्पादन कब शुरू हुआ? ये जो कंपनी है उसमें उत्पादन शुरू हुआ 1911 ईस्वी में। कब? 1911 ईस्वी में इसका उत्पादन शुरू हुआ। अब पुस्तक था, पुस्तक से भी दो क्वेश्चन इसमें देखने को मिलता है। इस क्वेश्चन में पुस्तक मरंग घोड़ा नीलकंठ हुआ, ये जो पुस्तक का नाम है मरंग घोड़ा नीलकंठ हुआ का लेखक कौन था? महुआ मांझी। कौन थे? महुआ मांझी। मरंग घोड़ा नीलकंठ हुआ के लेखक महुआ मांझी हैं। अब है कि भारत के राज्यों के गठन के संबंध में झारखंड का स्थान क्या था? एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि जो झारखंड का गठन हुआ है वो भारत भारत के राज्यों में उनका कर्म क्या है, झारखंड का कर्म क्या है? तो उस टाइम अट्ठाईसवां था। अभी अगर वर्तमान में देखा जाए तो झारखंड का स्थान एक बढ़ घट के सत्ताईसवां हो गया, क्योंकि झारखंड गठन के बाद ही तेलंगाना का गठन हुआ और तेलंगाना का गठन हुआ था वो दो जून 2014 को। क्योंकि जम्मू कश्मीर पहले एक राज्य का दर्जा था, अब जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बन गई है, जिसकी वजह से इसका संख्या 28 से 27 हो गया। अब है झारखंड की पहली राजभाषा। झारखंड की जो पहली राजभाषा है वो कौन सा है? हिंदी है। ये भी क्वेश्चन, झारखंड की पहली राजभाषा कौन है? हिंदी। और झारखंड की द्वितीय राजभाषा, अगर क्वेश्चन आ जाए कि झारखंड की द्वितीय राजभाषा कौन सा है, तो द्वितीय अगर आ जाएगा तो उर्दू। कौन सा है? उर्दू। अब है वसंत पंचमी का त्योहार। ये जो वसंत पंचमी का त्योहार है किस मौसम के आगमन का अग्रदूत है? मतलब जो वसंत पंचमी का मौसम होता है उस टाइम जो कौन सा मौसम आता है तो वसंत आता है। कौन सा आता है? वसंत आता है।
अब क्वेश्चन है कि जादूगोड़ा यूरेनियम खदान, ये जो जादू जादूगुड़ा यूरेनियम खदान है झारखंड के किस जिले में है? ये जो खदान है वो झारखंड के किस जिले में है? तो पूर्वी सिंहभूम में है। कहाँ पे है? पूर्वी सिंहभूम में है। अब क्वेश्चन नेक्स्ट है, श्री सम्मेद शिखर जी को और कौन से रूप में जाना जाता है? ये जो श्री सम्मेद शिखर जी है को और कौन से रूप में जाना जाता है? तो पारसनाथ पहाड़ी। कौन नाम से जाना जाता है? पारसनाथ पहाड़ी। और पारसनाथ पहाड़ी कहाँ पे है? ये गिरिडीह जिला के अंतर्गत आता है। कहाँ पे? गिरिडीह जिला के अंतर्गत मधुबन के क्षेत्र में। पारसनाथ पहाड़ी गिरिडीह जिला के अंतर्गत मधुबन के क्षेत्र में। अब है कौन खेरवार विद्रोह के नेताओं में से एक है? जो खेरवार विद्रोह हुआ था उसमें चार ऑप्शन था, जिसमें से एक उनका जो नेता है उसका जो नेतृत्व किया था वो कौन था? भगीरथ मांझी। कौन किए थे? भगीरथ मांझी। एक खेरवार जो विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व खेरवा ये भगीरथ मांझी ने किए थे। अब है संगीत के प्रकार में कौन सा फागुन के महीने में गाया जाता है? जो झारखंड का राज्य है इसमें फा, फागुन के महीने में कौन सा संगीत गाया जाता है? तो फगुआ गाया जाता है। क्या खाया जाता है? फगुआ। होली के टाइम झारखंड के झारखंड राज्य में यहाँ फगुआ के महीने में होली के समय फगुआ लोकगीत गाया जाता है। अब है अब क्वेश्चन है झारखंड झारखंड की प्रसिद्ध छठ पूजा, जो झारखंड की प्रसिद्ध छठ पूजा है वो किस देवता की आराधना के लिए की जाती है? छठ पूजा किस देवता के आराधना के लिए की जाती है? तो सूर्य के लिए। किस कौन भगवान के लिए? सूर्य भगवान के लिए। अब फिर एक पुस्तक, ये इसमें जो क्वेश्चन है पिछले साल पीछे previous year question paper में, उसमें दो पुस्तक का क्वेश्चन आया था कि पुस्तक कौन लिखा। अब है मुंडारी लोक कथाएं, ये जो मुंडारी लोक कथाएं वो पुस्तक किसने लिखी थी? मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी? तो, तो जगदीश त्रिगुनियात। कौन? जगदीश त्रिगुनियात ने। झारखंड का झरोखा, ये जो झरोखा किस शिल्प कला से संबंधित है? एक ये भी क्वेश्चन था कि झारखंड का झरोखा किस शिल्प कला से संबंधित है? तो ये धातु से है। किससे है? धातु से है। अब फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का कौन सा खनिज का एकमात्र उत्पादक है? तो झारखंड में सबसे ज्यादा खनिज का जो प्रमुख क्षेत्र खनिज है वो कौन है? प्राइम कोकिंग कोल। मतलब ये जो कोयल कोल होता है वही सबसे ज्यादा है, एक प्रमुख खनिज। ये जो खनिज का उत्पादन होता है वो प्राइम कोकिंग कोल है। इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन है, ये इसको अच्छे से देख लीजिए। हो सकता है फिर इसी सब क्वेश्चन से एक दो क्वेश्चन रिपीट हो जाए। अब था कि कौन सा आयोग प्र, प्रस्तुत किया था जिसमें अलग झारखंड राज्य की मांग की गई थी? मतलब पर जब कौन सा वो प्रथम आयोग था जिसमें झारखंड राज्य को अलग झारखंड राज्य के गठन की मांग की गई थी? तो वो साइमन आयोग था। कौन था? साइमन आयोग। और साइमन आयोग भारत में कब आया था? तो 1928 ईस्वी में आया था। कब आया था?
उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में आया था। मगर उस टाइम ये ये आयोग ये आयोग जब आया था उस टाइम इसमें झारखंड राज्य की मांग की गई थी, मगर ब्रिटिश सरकार ने इस पे कोई ध्यान नहीं दिया, इस पे कोई विचार ही नहीं लिया कि झारखंड राज्य को अलग किया जाए, इस पे विचार नहीं किया गया था। अब क्वेश्चन है कि झारखंड के किस जिले में विश्व में अभ्रक के मुख्य स्रोतों में से एक है? मतलब झारखंड का कौन सा जो जिला है जो विश्व में अभ्रक के मुख्य स्रोतों में से एक है? वो हजारीबाग है। कौन है? हजारीबाग। हजारीबाग। अब क्वेश्चन था कि ऐसा कौन सा त्योहार है जहां लड़कियां रंगीन कागज के लकड़ी या बांस का एक फ्रेम बनाती है और आसपास के नदियों या पहाड़ में जाके वो भेंट करती, वहां पे छोड़ जाके छोड़ देती। तो ये टूसू पर्व क्या था? टूसू पर्व। ये झारखंड का पर्व है टूसू पर्व, जिसमें लड़ लड़कियां रंगीन कागज का एक फ्रेम बनाती है, लकड़ी या बांस से सजाती है और वो आसपास के पहाड़ी क्षेत्र या नदी में जाके उसको भेंट कर देती है। तो वो कौन सा पर्व होता है? तो टूसू पर्व होता है। अब कौन सा आंदोलन अपने शुरुआती चरण में कुरुख धर्म के नाम से जाना गया था? झारखंड में कितने आंदोलन हुए हैं? वो तो बहुत सारे आंदोलन हुए हैं, तो कौन सा आंदोलन अपने शुरुआती चरण में कुरुख धर्म के नाम से जाना जाता? मतलब ऐसा कौन सा आंदोलन था जो जिसका शुरुआती चरण में कुरुख धर्म के नाम से जाना जाता है? तो ताना भगत आंदोलन था। कौन था? ताना भगत आंदोलन। और ताना भगत आंदोलन कब हुआ था? तो इक्कीस इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ चौदह में। इस सब का डेट भी याद रखिएगा, क्योंकि हो सकता है पूछ दिया जाए कि ताना भगत आंदोलन कब हुआ। तो ताना भगत आंदोलन 21 अप्रैल 1914 को हुआ था। और ताना भगत आंदोलन का जो नेतृत्व करता थे वो तो जतरा उरांव। कौन थे? जतरा उरांव। अब है कि अब क्वेश्चन था, एक था बिरसा मुंडा के संबंध में। कौन एक क्वेश्चन था बिरसा मुंडा के संबंध में, उसमें चार ऑप्शन दिया था जिसमें एक ऑप्शन गलत था। आप बिरसा मुंडा में बिरसा आंदोलन के बारे में पढ़े होंगे तो उसमें जो डिटेल में पढ़े होंगे कि उनके भाई का नाम क्या था, माता का नाम क्या था, पिता का, उनका प्रारंभिक गुरु कौन था, उनका धार्मिक गुरु कौन था, उसी के रिलेटेड से क्वेश्चन था जो कि उसमें एक गलत था। उसी तरह एक तिलका मांझी के तिलका मांझी के संबंध में, तिलका मांझी के संबंध में भी चार ऑप्शन था, उसमें तीन सही था, एक गलत था, उसी को चूज। तो दो वो इस सबसे आया था, तिलका मुंडा, बिरसा मुंडा से और तिलका मांझी से। एक एक क्वेश्चन था वो खेल खिलाड़ी, या तो कौन खिलाड़ी किस खेल से संबंध है या फिर इस खेल के खिलाड़ी, उससे एक क्वेश्चन था। दो क्वेश्चन था योजना संबंधित, ये जब क्वेश्चन आया था वो तो ये, ये 2016 के एग्जाम का क्वेश्चन था। उस टाइम करंट में जो योजना चल रही थी झारखंड के जिले में उससे संबंधित दो क्वेश्चन था। पांच क्वेश्चन झारखंड के करंट अफेयर्स से था। कितना? पांच क्वेश्चन झारखंड के करंट अफेयर्स थे। और झारखंड पंचायत अधिनियम, ये जो झारखंड पंचायत अधिनियम है उससे एक क्वेश्चन था, उससे एक क्वेश्चन था और दो क्वेश्चन मुख्यमंत्री के संबंध में था और दो क्वेश्चन मुख्यमंत्री के संबंध में था। मतलब मुख्यमंत्री के संबंध में था कि पहला आदिवासी मुख्यमंत्री कौन थे, उसमें चार ऑप्शन दिया था जिसमें एक गलत था, और फिर उस टाइम कौन मंत्री किस पद पे थे उससे एक क्वेश्चन था, शिक्षा मंत्री उस टाइम या फिर या खेल मंत्री, इस तरह का क्वेश्चन था। तो आप लोग समझ गए होंगे कि कैसा क्वेश्चन आता है। उस टाइम जो क्वेश्चन था 2016 में एक जैसे jharkhand CGL का, उसमें झारखंड के इतिहास से तो एक भी क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ एक एक क्वेश्चन देखने को मिलती है। अब हम इसमें कुछ बुक और ऑथर का नाम बताएंगे। जो झारखंड बुक, जो झारखंड के संबंध में ये बुक लिखा गया है और ये बुक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हो सकता है पिछले ईयर्स का, पिछले साल का क्वेश्चन देखने से पता चलता है कि इसमें दो बुक, दो बुक के बारे में पूछा गया है। तो इस बेसिस पे हम कुछ बुक को यहाँ पे लाए हैं और उनका लेखक के नाम भी बताएंगे। और सबसे पहले है कोल रूल। कोल रूल किसकी कृति थी या किसकी बुक थी? तो ये लोको बोदरा। किसकी थी? लोको बोदरा। कोल रूल किसकी बुक थी? तो लोको बोदरा की थी। और बिरसा भगवान के पुस्तक के लेखक कौन है? ये मो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिरसा भगवान पुस्तक के लेखक कौन है? तो धनपत महतो। कौन है? धनपत महतो। अब तीसरा हालांग हालपुंग। हालांग हालपुंग पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी लोको बोदरा थे। कौन थे? लोको बोदरा। लोको बोदरा से यहाँ दो पुस्तक आया है, एक कोल्ड रूल लोको बोदरा लिखे हुए हैं, हाल हालांग हालपुंग लोको बोदरा लिखे हैं, और बिरसा भगवान की पुस्तक कौन लिखे हैं? धनपत महतो। बिरसा भगवान पुस्तक की कौन लिखे हैं? तो धनपत महतो। अब आता है डाह नाटक। ये जो डाह नाटक कृति है वो किसकी है? सुकुमार की। किसकी है? सुकुमार की है। ये जो कृति है किसकी है? सुकुमार की है। अब है पानी पीठा। पानी पीठा एक पुस्तक है जिसके जिसके लेखक दिनेश प्रसार। कौन थे? दिनेश प्रसार। अब अधिधर्मा। अधिधर्मा एक पुस्तक का नाम है जिसके लेखक हैं रामदयाल मुंडा। जिसके लेखक कौन है? रामदयाल मुंडा। और what a loser, what a loser एक पुस्तक है जिनके लेखक है पंकज दुबे। कौन है? Pankaj Dubey. What a loser एक पुस्तक का नाम है जिसके लेखक है पंकज दुबे। और संझावटी, ये संझावटी पुस्तक है जिसके लेखक है दिनेश प्रसार। कौन है? दिनेश प्रसार। यहाँ दिनेश प्रसार के दो पुस्तक का नाम आया है।
और फिर लोको बोदरा, इससे भी दो है। इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिरसा भगवान की पुस्तक के रच-, लेखक कौन है, तो धनपत महतो। ऐसे तो सारे इम्पोर्टेंट है, सारे कर, कर लीजिएगा। I hope आप लोग क्वेश्चन के बेसिस पे देख सकते हैं कि पिछले साल का क्वेश्चन कैसा आया है और इससे जितना भी फैक्ट निकल रहा था हम सारा आपको बता दिए। ठीक, आप लोग इस चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.